प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने रेडियो पर मन की बात कारिकरम के 95 एपिसोड के जरिये देश के लोगों को संबोधित किया इस दोरान उन्होंने G20 भारत के स्पेस सेक्टर में जगा दुनिया में बढ़ती भारतिय संगीत की लोग प्रेयता सहित कई मुद्दों पर चर्चा की कारिकरम में राष्ट पिता महात्मा गांधी का भजन भी प्ले किया गया पियेम ने कहा कि हम बहुत तेजी से इस कारिके शतक की तरब बढ़ रहे हैं यह कारिकरम मेरे लिए 130 करोड देशवासियों से जुड़ने का एक और माध्यम है पर एपिसोड से पहले गांग शहरों से आए धेल सारे पत्रों को पढ़ना बच्चों से लेकर भुजर्गों के आडियो मैसेज को सुनना ये मेरे लिए एक आध्यात्मिक अनुभव की तरह होता है पियेम ने सबसे पहले जीटोएंटी का जिक्र किया उन्होंने कहा कि कुछ दिन पहले ही मुझे तेलांगना से हरीप्रसाद कारू ने हाथ से जीटोएंटी का लोगो बना कर भेजा है ये शांदान उपहार मैं देखकर हैरान रह गया मेरे मन में विचार आया कि तेलांगना में बैठा व्यक्ती जीटोएंटी सम्मेलन से खुद कोस कितना जुड़ा हुआ महसूस करता है उन्होंने कहा कि भारत एक किसमबर से बड़े समू की अध्यक्षिता करने जा रहा है जीटोएंटी के अध्यक्षिता हमारे लिए एक बड़ा मौका बन कर आई है हमें इस मौके का पूरा उप्योग करते हुए विश्व करल्यान पर ध्यान के इंद्रित करना है चाहे शांती हो एक ताफ पर्यावर्ण को लेकर सम्मेदन शीली की बात हो या फिर सतत विकाश की भारत के पास इन से जूड़ी चिनोतियों का समाधान हो हमने जीटोएंटी के लिए वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर की जो थीम दी है उसे वासुदेव कुटम कम के लिए हमारी प्रतिबदताज जाहिरूती है